धीरे बच्चा जब बड़ा होता है तो उपटन की आवश्यकता नहीं होती, उसे नहलाने धुलाने के लिए आवश्यकता नहीं होती, उसके मालिश का समय खत्म हो जाता है। तो जो घर का मालिक होता है या बच्चे के गार्जियन होते हैं, वो कहते हैं कि दाई को कि अब तुम अपना हिसाब ले लो और यहाँ से चले जाओ। तो दाई हिसाब लेती है और एकदम आसानी से चली जाती है, लेकिन रोता वहाँ पर कौन है? बच्चा रोता है, क्योंकि उसे उससे प्यार हो जाता है, प्रेम हो जाता है। वो दाई के बिना रहने, रहना उसका मुश्किल हो जाता है। लेकिन दाई जो धाय है वो कभी मोह नहीं करती, वो कभी उसे चिंता नहीं होती कि ये बच्चा अब क्या करेगा, कैसे रहेगा। क्यों? क्योंकि वो अपना नहीं है। वो अगर अपना होता, अपना बेटा होता, अपना बच्चा होता, तो उसे दुख लगता कि उसे छोड़कर कैसे जाएं। लेकिन वो अपना नहीं है, वो पराये का है। वो पहले से मान के बैठी है कि ये तो पराये का है, एक दिन मुझे इसे छोड़ के जाना ही है, तो उसे कभी दुख नहीं होता है। वो बस अपना हिसाब लेती है और आसानी से चली जाती है। वैसे ही हम सबको अपने जीवन से एक ना एक दिन जाना है, लेकिन जाने के पहले अपने जीवन को इतना निखार लें कि इस जीवन से जब विदा हों, इस संसार से जब हम विदा हों, तो हमें रोने की आवश्यकता ना हो, हमारे आंखों में आंसू ना हो, बल्कि हमारे चेहरे में मुस्कुराहट हो कि हमने जो किया अच्छा किया, जिनके लिए भी जो काम किया अच्छा किया। जब हमारे चेहरे में मुस्कान होगी तो वही हमारे जीवन की संतुष्टि है, वही हमारे जीवन का असली सुख है। आप सब अपने जीवन में भी देखे होंगे कि आप कभी किसी का जब उपकार करते हैं या कहें किसी के जीवन, किसी के साथ कोई हेल्प करते हैं, कोई मदद करते हैं, तो हमें कितनी खुशी मिलती है। कोई बुजुर्ग हैं, बुढ़िया हैं, बूढ़े हैं, सड़क पर जा रहे हैं, रोड क्रॉस, क्रॉस करना हो, पार करना हो, वो नहीं कर पा रहे हैं, उन्हें हम करवा दें, तब, तब वो खुशी मिलती है कि हाँ, हमने कोई अच्छा काम किया। कोई आदमी है, कुछ सामान नहीं ले पा रहा है, ठीक है आप किनारे बैठ जाइए, मैं लाइन में लग लेता हूँ, मैं आपके लिए सामान ले देता हूँ। कितना उनको अच्छा लगता है कि हाँ भाई, वो उन्हें भी अच्छा लगता है और हमें भी सुकून मिलता है कि हम अच्छा काम किए। तो ये सब छोटे-छोटे ढंग हैं, तरीके हैं अपने जीवन को निखारने का।
अपने जीवन को सजाने का, अपने जीवन को संवारने का। हम सब जिस घर में रहते हैं, जिस मकान में रहते हैं, उसे कितना सजाते हैं। अभी दिवाली का महोत्सव गया, कितना लोग सजाए थे। पहले से महीनों महीनों पहले से अपने घर को सजाना संवारना शुरू कर देते हैं, रंगाई पोताई करते हैं और फिर झालर लगाते हैं, लाइट लगाते हैं, आतिशबाजी करते हैं, खुशियाँ मनाते हैं। तो वैसे ही हम अपने जीवन को सजाने के लिए भी काम करें। बाहर का तो सब कुछ सज जाता है, मन का नहीं सजता है। अपने हृदय आंगन में कोई झाड़ू नहीं लगता। इसीलिए एक भजन में गाया गया है कि तूने आंगन नहीं बुहारा कैसे आएंगे भगवान। वो कौन सा आंगन है? वो अपना हृदय आंगन है, अपने मन की पवित्रता है। हमारे मन में कटुता भरी है, हमारे मन में किसी के लिए छल है, कपट है, क्रोध है, हिंसा है, वैमनस्य है, तो फिर वहाँ भगवान, भगवान का मतलब है कि जो सुकून, जो शांति हमें मिलनी चाहिए वो नहीं मिल पाएगी। और यदि हम चाहते हैं कि सुकून भरा जीवन जिए, शांति भरा जीवन जिए, तो हमें अपने जीवन को सजाने और संवारने की आवश्यकता है। और जीवन को सजाने का मतलब है अपने मन को संवार लेना, अपने मन की मनः स्थितियों को सुधार लेना। हमारे जो मन की स्थितियां हैं ये यदि सुधर जाती है, ये संवर जाती है, तो हमारा जीवन सुधर सकता है। तो मैं कुछ देर अपने विचार रखने का प्रयास किया, बस इतना ही कहकर मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। बोलिए सदगुरु देव की जय।
अभी हम संत श्री धनेंद्र साहेब जी द्वारा बहुत ही सुंदर विचार।